हालो वीटिफुल पीफुल नमस्ते कैसे है आप सब डाट लवस ट्रिपल वन पे आप सब का बहुत बश्वागत है गाईस तो आज करेंट फिलिंग्स चेक कर लेते हैं आपके पोसं की अपडेटी रिडिंग कर रहे हैं यानि कि उनकी वर्तमान भावना है अभी क्या-क्या चल रही है इस वक्त तो गाईस आज मैंने पाइल पर रखे हैं दो थोड़े से डिफरेंट चीज़े यह पहला जो पाइल है ना गाईस यह हैं ब्रासलेट ओके इसे ऐसे पहनते हैं देख लिए यह है पाइल नमबर वान ठीक है और यह है पाइल नमबर टू यह है फिंगर करनी है और दिल पर हाथ रखना है गाईस पॉजिटिव एनरजी में रहनी है और आज देखते हैं आपके पोसंद की वर्तमान भावनाव में क्या-क्या चल रहा है बदलाव कितने आए हैं उनकी फिलिंग्स में क्या-क्या सोच रहे हैं करने के बारे में ओके तमाम जो भी चीजे पास प्रेंट फ्यूचर मुझे नजर आएगा मैं आपको बता दूंगी ठीक है मागई तो गाईस आई होप आपने पाइल सलच कर ली है मैं स्टार्ट करूंगी फॉर्स्ट पाइल से इससे भी मता दें यहां से तो यह है पाइल नमबर वन ठीक है पहनी लेते माग प्रूंगी इसवेजे़ब कर शेंट बता देंट पाइल नमबर नमबर देंट वहां से लीक हैं वहां सिर्षण से लीक है लेल बताशल से भी मताइल से पीज़गा मैं बताइल से ुटब ट्रीग कर दंपक शेंट है चले गाइस बने के लिए कार्ट के सफलिंग अब निकालते हैं कुछ कार्ट और देखते हैं कि क्या निकल कर आता है फाइब पांटिकल्स तो खेल त्री ओफ वैंट्स स्ट्रेंथ वाउ एम्रर वाउ six of swords oh my god pile number one bingo आगया lottery लग गई मजा आगया मजा आगया गई वाउ वाउसम बहुत खुबसरत कार्ट वाउ नाइट अफ कबस आया है beautiful आज की रिडिंग बहुत ही बहतरीन है समझ गया करेंट फिलिंग स्रींग की बहुत अच्छी है देख लिए विस फुल्पिल्मेंट भी आया है nine of cups और last card निकालते हैं दिखते हैं हर्मेट ओ हर्मेट का कार्ड two of pentacles bottom में इनका निकल कर आया है ठीक है तो थोड़ा disturb हो रहा है मैं इसे निकाल देती हूँ कार्ड सफलिंग में प्रालम हो रही है तो चलिए अब मैं आपको यहां पर sign और element बता देती हूँ कि क्या क्या निकल कर आया है एरिस और लियो यहां पर इस रिडिंग में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है ठीक है गईज उसके बाद यहां पर बाकी लगबग सभी सभी sign और element आए है मुझे यहां पर कप्स की energy सबसे ज्यादा नज़र आई है प्यार की energy water sign Kansas Scorpio Pisces करकुषीक बीन रासी उसके बाद यहां पर और साइन है टॉरस दूर्ग काप्रिकॉन विशपकर नहमकर रासी फाय साइन है लियुसायटेश आड़िस धनो मिश्रासी और एयर साइन है जैमनी लिव्रायकरिस मिशन तुला और कुम रासी ठीक है तो यह आपके sign भी हो सकते है आपके portion की current feelings में अभी यानि की वर्तमान भावनाय कैसे चल रही है क्या कुछ उनकी feelings में बदलाव आया है या पहले की energies में है इसी पर मैंने updated reading आज की है हमेशा updated reading ही होती है मेरी तो पहले ही बता दू कि बिंगो कार्ट निकल कर आया है जनम जनम वाला जो रिस्ता है आप दोनों का है यानि कि soulmate connection two of cups के energy यहाँ पर निकल कर आ गई है तो बेफिक्र हो जाईए ठीक है बेफिक्र हो जाईए pile number one और बस यह सोचिए कि जिस इनसान से आपने प्यार किया है ना वो इनसान धोके बाज नहीं है ठीक है वो इनसान धोके बाज नहीं है यह इनसान वो इनसान है जिसने बराबर आपसे भी उतना ही प्यार किया है जितना कि आप इस इनसान से प्यार करते हो क्योंकि यह भी आपको अपनी जिंदगी में रखते हैं आपको बहुत प्यार करते हैं यानि कि प्यार बराबर वाला ही यहां पर है जिस इंसान के साथ आप भी डिल कर रहे होगे हाँ देफिनिटली दूरी तो मुझे यहां पर नजल आ चुकी है यहां पर आया है यह कार्ड दिखा रहा है मुझे आपके पोसन और आ देखोगे ना तो यहां पर आपके पोसन के अलावा कुछ और भी लोग आपको इस फोटो में नजर आते होंगे यानि कहीं ना कहीं इस कार्ड को देखकर लगता है कि किसी और के कहने पर या किसी और की भलाई के लिए या किसी और के सामने यह इंसान हिम्मत नहीं दिखा पाए तो दूसरों की बाते सुनकर ही आपके लाइफ से इंसान निकले है ठीक है ऐसा लगता है चले गए है आपके दुन्या से ठीक है यह कोई ना कोई इस इंसान की प्रॉलम रही है मजबूरी रही है और बॉटम में भी हमें जो पैंदकल्स का कार्ड निकला है तो यह द प्रॉल्म को भी समझने की जरुत होती है तो कहीं न गहीं इनसान वैसा ही मुझे नज़र आता है जिसने चाहा कर आपसे दूरी नहीं बनाई है पर कहीं न कहीं इस इंसान की कोई ना कोई मजबूरी बहुत बढ़ी रही होगी जिसके वज़े से आपने दिल पर बहुत यानि कि छुपे रुस्तम, यानि कि भावनाएं नहीं बता रहे हैं, कुछ भी नहीं बता रहे हैं, ये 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 है ऐसा नज़र आता है तो देखिए अभी इनकी करेंट फिलिंग्स में बहुत सारे चीज़ें चल रही है जो मैं आपको बता दी हूं बारी-बारी सबसे पहला जो हमारा काड़ आया था वह था फाइव पांदिकल्स का तो यहां पर यह पता दूगाइस आपके पोस्न को ना बहुत ज़ादा फाइनेशल क्राइस अभी हो रहा है ठीक है फाइनेशल क्राइस मतलब पैसे रुपे की दिक्कत हो रही है कैयर अच्छा नहीं चल रहा काम जहां पर भी यह स्टार्ट करने की कोषिस करते होने सक्सेस नहीं मिल रहा हो सकता है कि बहुत ज़ादा लोन में पढ़ गए है लोन बहुत चड़ गया है इनके सर पे हैना तो पैसे रुपय को लेकर बहुत ज़्यादा ये इनसान अभी प्रॉल्लम में है ऐसा मुझे नज़र आता है इनकी करेंट फिलिंस में ठीक है दूसरी यहां पर थर्ड पार्टी कुई आफ वैंस निकल कर आई है त तो नज़र आता है कि हो सता है कि इनके मदर ने कुछ इन्हें कसम वगएरा दे दी हो कि आपसे दूर हो जाए या सिस्टर या फिर कोई भी एक महीला का रोल बहुत नज़र आता है जिनने आप दोनों के रिलेशनिशिप के बारे में पता चल गया और इन्होंने आपके पो पोशन किसी महीला के साथ जाते हुए नज़र आ रहे है ना तो ऐसाल नज़र आता है कि किसी और के कहने पर ही दवाव में आकर ही आपके पोशन दूर हुए है ठीक है इनका क्यार भी बिल्कुल अच्छा नहीं है यह स्टाबिश नहीं है ऐसा भी नज़र आता है बहराल इ है आप दूर हो गए हो तो दर्द में आप ही हो आपके पोशन भी दर्द में है मुस्किले आपके जिन्दगी में है इनकी जिन्दगी में भी है ना यह आपको बहुत अलग प्यार करते है सच्चाई यही है जो इनकी भावनाव में मुझे आज की रिडिंग में नजर आया पर इंतजार आपका ही इंशा खड़ेोकर कर रहे कहाँ, इस इंसान में कहीं ना कहीं, वक्त के बदलने का इंतजार कर रहे, आपके वापस आने का इंगे जिन्दिगी में इंतजार करते हैं, मुझे मिची नद आ बहुत सारे सपने देखते हैं आपके साथ बहुत सारे सपने देखे हैं ठीक है बहुत है इनकी इनकी एक दो सपने नहीं है इनकी तो बहुत सारे देखते हैं आपने सारे सपने आपके साथ पूरा करना चाहते हैं आपके साथ खुछ होना चाहते हैं घर बशना चाहते हैं मानना शुरू कर दिया है आपके बीना तो विशस बहुत है सपने बहुत है उपर वाले से मांगी जा रही है बहुत सारी चीज़े हैं और इंतजार भी आपका ही पेशन्स रखे कर रहे हैं कि जिस रास्ते से यह आपको छोड़ा आये थे उसी रास्ते पर एक ना एक दिन करते हैं किसी के साथ बात चीट करना उतना पसंद नहीं है इस इंसान को मतलब अकेले रहेंगे तो खुश रहेंगे इस तरीकी कि इससे अपनी जिन्दगी को बदलने की कोशिस कर रहे हैं बहुत जड़ा हर चीज़ गुमाच चुके हैं जिन्दगी में पर फिर भी कहीं न मैंने पोसन नहीं आता है मैनिफेस्टेशन करना दौाए करना आता है क्योंकि कभी कभी ना चाहिस मैंने कई बार रेटिंग में कहा है कि इन्सान को जब इन्सान से भरसा उड़ जाता है तब वो जाकर उपर वाले से ही हाथ फ्यालाता है और यही कुछ कंडिशन यही मैं आपको बता देती हूँ कि क्या होने वाला है जैसा कि आपने देख लिया है हर्मिट का काड आया है और हर्मिट का काड आया है इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब यह हो गया कि कच्छवे की चाल होती है ना हाला कि सोल मेट का कनेक्शन है आपका इस इंसान के साथ जितनी प्रश्रिफ आपके पास प्यार ही लेकर आना चाहते इन्हें आपके साथ कोई दुसरा रिष्टा नहीं चाहिए आपका प्यार ये चाहते हैं आपके साथ ये कर आ रही है strength का card हमें मिला है जो दिखा रहा है कि इस इंसान में दुनिया से लड़नी की जो हिम्मत नहीं थी हैना लोगों के खिलाब परिवार के के खिलाफ कास्ट के खिलाफ religion के खिलाफ यह इंसान नहीं जा पाए अगर ऐसे कुछ बात थी आपके रिस्ते में तो आपको समझना है कि अब आपके पोसन हिम्मत करना चाहते हैं हिम्मत दिखा कर आपकी तरफ कदम बढ़ाना चाहते हैं वो भी और सबसे खुबसरत बात जो आपके पोसन की पूरी हो जाएगी विस फुल्फिल्मिंट का कार्ड हमें यहां पर मिल चुका है ट्रावलिंग नजर आई है देखे six of swords नजर आया है इस कार्ड को देकर लगता है कि long distance relationship भी आप में से कुछ लोगों का हो सकता है LDR में आप लोग हो यानि कि सहर अलग हो सक हो सकते हैं तो कहीना कहीं दूरी बहुत नजराती है यहां भी दूरी का कार्ड यहां पर बीदूरी कार्ड यहां पर five of pentacles emotional detached को भी दिखाता है कहीना कहीना आपके पोसन के मन में एक डर भी है कि आप इनसे धीरे-धीरे जो है अलग हो रहे हो आप इने भूल रहे हो emotional detached का का काड़ होता है अगर relationship में रिडिडिंग हम करें फाइव पंट कर सके हैं तो बहुत ज़्यारा इस इंसान को कहीं ना कहीं डर है है तिह ना कि आप हर पल हर वक इस इंसान देना चाहते हैं प्यार का आफ़र देना चाहते हैं पर bottom में ही निकल कर पर यहां पर लिया चाह रहा है ताकि अपनी समस्याओं से निकल कर यह आपके पास जल से जल पहुंच जाये तो गैस इसे आख्शन बहुत सारे आये हैने डाहत्य एख आवर है ने लिए यहां वहां कीजिए क्योंकि यह आपका सच्चा चाहने वाला इंसान है आपका सोलमेट है यह वही इंसान है जो आपको जिन्दगी भर प्यार करेगा तो यह इंसान कैसे भी कंडिशन में जिस भी कंडिशन में यह हो न यह इंसान वापस आपकी लाइफ में आकर ही दम लेंगे इन्हें क कोई नहीं रोक सकता थीक है कोई नहीं रोक सकता बस ध्यान दीजिए कि हर्मिट चल रहा है तो थोड़ा सा वक्त कुछ लोगों को लग सकता है क्यों कि जैसा आप जानते हो जैनल रीडिंग है ना तो सभी के portion तो hermit की energy में नहीं होंगे, है न, अगर सभी के, कुछ लोगों की hermit के energy में होंगे, तो इन्हें थोड़ा सा time लगेगा, अगर hermit के energy में नहीं होंगे, तो फटाक से इस reading के नीचे ही आपको, आपके person का message, call, कुछ न कुछ आ सकता है, ठीक है, ask reading में भी, ठीक है, तो अगर नहीं आता तो सोचिए कि अर्मिट का मोड़ा भी खतम नहीं हुआ है तो पाइल नमबर वन यही थे आपके बहुत ही खूपसरी से रीडिंग I hope आपको पसंद आई हो पसंद आई हो तो वीडियो पर लाइक, कमेंड, शेर और सब्सक्राइब कर देना मैं मिलूँगी आपसे फिर से नेक्स रीडिंग में तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा खयाल क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत जबा प्यार I love you all, take care, namaste and bye bye guys Hey guys, welcome back जिननों ने भी ये खुबसरूत सा रिंग सेलेक्ट किया है आपके पोसं की करिंट भावनाएं वर्तमान भावनाएं आपके जन्दगी में अगर आप जानना चाहते हो कि क्या चल रहा है उनके जिन्दगी में तो दीखेगे से इस विडिंग को कुछ तो है तुझसे राबता चुले गाइस मैंने कल लिये काज के सप्रिंग पहला काड आया है स्ट्रंथ का वाव फायर साइन में लियो स्ट्रॉंग है और वाव यह तो फांटिकल्स मेरा पसंदीदा काड है यह तो फांटिकल्स यह थोड़ा सब मुझे पसंद नहीं है नाइट ओव वैंट्स यह काड उन लोगों के लिए है न गैस जिसके पोसंद न फ्लॉट किया करते थे बहुत ज़ादा आपके होते हुए भी किसी के साथ फ्लॉट करना किसी की जुड़ी जुड़ी तारिफे करना और थोड़े जगडालू भी है गया गुसा बहुत है घ वैंट सब्सुर्ण कर दों हो पूह्ट एस हुप यहिव उन ए फिर दों है भी में हमें क्या मिला है इस बॉटम में हमें मिला है है रॉफेंट वाव मसा रहा चले तो कुछ घर्टी कुछ इमीटी फिलिंग्स है इस इंसान की इस पोषन की आपके पोषन की है ना तो चले मैं आपको बता देती हूं कि यहां कौन-कौन से साइण और ऐलिमेंग्स सबसे ज् कुछ लोगों का तो बहुत कठीनाईयों वाला सफर है है ना तो लियो यहाँ पर स्ट्रॉंग नज़र आ रही है लियो के साथ साथ टॉरस स्ट्रॉंग है उसके बाद एर साइन सबसे ज्यादा नज़र आई है जैमिनली लिप्रायकर रेस विजन जुला कुम रासी उसके बा कर रासी तो आपके पर्सन की वर्तमान भावनाई क्या चल रही है मैं आपको बता देती हूं कुछ पास्ट की बाते बता दूँ गैस ताकि आपको रिडिंग रेजनेट होने में आसा नहीं हो जाए ठीक है आपके पर्सन कैसे थे उनका नेचर कैसा था उनका बीहेवियर कै सुअ बता देती हों ठीक है कुछ लोगों के पोशन केशन में लेकि बताती हूं गलाताने या जब आपके साथ रिलेशनेशिपमें आये थे तो वह प्यार वाली भाहिनाय लेकर नहीं आये थे आ clean अनर्जी में आये थे यानि कि खेल-खेल में आ गये आपके जिन्दगी में है ना मजाक मजाक में आपके साथ रिलेशनशिप बन गया इनका प्यार हो गया यह ना बहुत ज़़ा अट्रक्शन आपकी तरफ था बहुत ज़़ा सेक्श्वाली सीधे सब्दों में कहूं लफज में चले जाएंगे किसी और के तरफ भी इनका लगाओ हो जाएगा जुख जाएगा तो थोड़ा फ्लर्ट एनर्जी भी नजर आती है हाला कि सभी के पोसन ऐसे नहीं है और इनका नेजर और कैसा था कि बहुत ज़़़ा गुस्सा करना छोड़ी चीची बातों पर आप पर दूसरे जो पोसन है कुछ लोगों के वो कैसे है बिल्कुल मजबूरी वाले पोसन है यानि कि देखे टेन ओफ वैंस यहां पर आया है जो दिखा रहा है कि आपके पोसन के कंदों पर बहुत बड़ी बड़ी जिमेवारिया है किनका जिमेवाली है इनका परिवार का है ना इनका क्याइर का है ना यानि की कास्ट का, रिलिजन का, धर्म का, समाज का, ऐसी चीज़ों की बोज के तले कहीं न कहीं आपे पोषन दबे हुए हैं तो जो हमेशा confusion में रहे देखे two of source भी आया है two of source दिखा रहा है कि हमेशा you know मन को मार कर किसी चीज़ को you know choose नहीं कर पाना है ना अपनी इच्छाओ को हमेशा इच्छाओ की बली चड़ा देना हमेशा दो नाओं के बीच में फसे रहना दो लोगों के बीच में फसे रहना समझ में नहीं आना कि क्या करना है कैसे आगे बढ़ना है किसे सलग करना है किसे रिजेक्ट करना है तो ऐसे मजबूरी वाले पोसन मुझे कही ना कही नजर आते हैं ठेक हैं कुछ लोगों के पोसन मुझे नज़र आई है जिसके वज़े से आज के दिन जो है आप दोनों के बीच में जो रिलेशन्शिप है वो कही ना कई रुख गई है खतम हो गई है है ना बिगड़ गई है ऐसा नज़र आता है जब एट रस पांटिकल्स को देखती हूं मैं कुछ लोग यहां पर ऐसे है कि आपने ही दूरी बना दी इनका आगर रही आसा नेचर था न आपके पॉषन का तो हो सकता है कि आपने खुद ही जो है इनसे पीछा छुड़ाने लिए इनसे ब्रेक अप ले लिया या दूर हो गए तो कुछ भी हो कै यहां पर एसा भी नज़ तुन फ्लेम का सफर कुछ लोगों का चल रहा है यानि कि आप जिस इंसान से प्यार करते हो वो आपका जुड़ाए एनरजी है जुड़ाए एनरजी मतलब आप दोनों को सरीर अलग दिये गए है पर आपका जो सोचने का ढग है बोलने का तरीका है आप दोनों की फीलिंग्स से बहुत ज्यादा प्रॉलम्स आती है टुन फ्लेम की जर्नी में है ना तो देखे कुछ लोगों के पोशन यहां पर साधी सुदा भी नजर आते हैं जब मैं फॉर आफ वैंस को देख रही हूं हो सकता है कि कहीं पर इनके आरेंज मैरिश हो गई है या इंगेजमेंट फिक करने की ठीक है यह बस सिर्फ और श्रीफ आपको चाहते हैं आपको प्यार करते हैं क्यों मैं ऐसा बोल रही हूं उनके करेंट फिलिंग में मुझे यह क्यों नजर आ रहा है कि वह आपसे प्यार करते हैं और आपसे साधी करना चाहते है उन्हें आरेंजमेंश में इंट्रस हो आप है ना तो bottom में ही रूल कर रहा है love marriage का card और यह spiritual journey को भी दिखाता है कि आपके person बहुत ज़रा आध्यात्मिक रास्ते पर चलने की कोशिस कर रहे हैं बदलने की कोशिस कर रहे हैं इस तो के साथ connection build up कर रहे हैं ना बहुत ज़रा ठके हुए है आपके person मुझे बहुत ज़रा tired energy में नज़र आ रहे कि ठक चुके हैं दे दे कर लोगों को दे दे कर लोगों की बाते सुन-सुन कर लोगों को मना मना कर है ना अपनी भावनाओं को अपनी इच्छाओं को मार कर यह इंसान बहुत ज़रा ठकावा मुझे यहाँ पर ऐसा नज़र आ रहा है इनकी current feelings में आपके चले जाने का गम बहुत है है ना देखे प्यार को छोड़कर आप गए हो या जबर जिस्ती जाना पड़ा आपको है ना जो भी हो situation आपे पोसंद बहुत दर्द में है पेन फिल कर रहे है इनने किसी चीज़े मन नहीं लग रहा अच्छा नहीं फिल हो रहा है है ना प्यार के loss हो जाने का बहुत ज़रा कहीं दर्द इस इंसान के जहन में मुझे नजर आ रहा है आपके साथ नहीं सुरुत ड़ेफिनेटली करना च चाहते हैं Ace of Cups यानि की प्यार का ही energy हमें यहाँ पर मिल रहा है है यानि की प्यार ही देना चाहते है प्यार की शुरुवात करना चाहते है पर आपको ऐसा दिखाया जा रहा है कि नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ पर हमें मिला है King of Swords का काड़ी यह present energy है इस strict family से belong करते हैं जहां इनकी भावनाओं की कोई कदर नहीं है जहां इनकी आशों को देखने वाला कोई नहीं है इनकी problems को सुनने वाला कोई नहीं है तो इसी वज़े चे कहीं ना कहीं अपने आपको इनोंने बहुत जारा कठोर बना दिया है जबर जस्ति हैना दिल की बातों को छोड़कर दिमाग की बाते सुनने को मजबूर यहां पर आपके पॉसन मुझे नज़र आ रहे हैं इनकी current feelings में फ्यूजर बहुत खुबसूरत है गाईस यह देखें यह इनसान डेफिनेटली परिवार का बोज्ज है है ना कोई भी कैरियर का बोज्ज है जो भी है गाई नज़र आ रही है कि अब जो है आगे बढ़ना है अब जो है हिम्मत दिखानी है अब लोगों के मुझ पर ताला मारना है और वही करना है जो अपने मन में है मेरे हैं अपने लिए जीना है तो इस तरीकी की एक बहुत strong thinking मुझे आपके पोसन में यहां पर नज़र आ रही है रिलेशन्शिप को फिर से बनाना चाहते है देखे गाई एस एर फ़ पान्टेकल्स आया है जो दिखाता है रिलेशन्शिप ग्रोथ को है ना कि जो चीज़े खतम हो चुके जड़ से खतम हो चुकी है जिसे इन्होंने हमेशा के लिए फुल स्टॉप लगा दिया यानि कि सब्सक्राइब कोई होप नहीं है अब कोई उम्मीद मत रखो इस तरीके से अगर आपके पोशन आपके लाइफ से निकले हैं आपको तमाम बाते बता कर कि तुम्हारा और मेरा कुछ नहीं हो सकता फैमिली नहीं मानेगी हैना हमारे बीचे बहुत ज़्यारा डिफ्रेंस है हैना तुमें जो है मेरी फैमिली कभी अक्सेप नहीं करेगी या मुझे तुमारी फैमिली कभी अक्सेप नहीं करेगी हैना तो बहुत सारी मजबूरिया दिखाकर आपके पोशन निकले हैं बहुत सारे बहाने बनाकर आपके पोशन अगर निकले हैं तो आपको यहाँ पर एड फांदिकल्स का काड हमें यहां पर मिल चुका है ठीक है गाइस देखे यह इंसान जो भी है वापस तो डेफिनिटली आ रहे है है और यहां पर कोई हर्मिट का काड नहीं है तो मैं यह आपको बता सकती हूं कि इनसान डेफिनिटली आपको जल्द ही जल्द कॉंटक करें करेंगे पर कुछ चीजों का ध्यान आपको देने की यहां पर जबूरत है यह मेरी हिदायत है आप सभी को कि इन हिदायतों को आप फॉल्लो करना यह तो आपको ध्यान दे रहा है कि यहाँ पर कुछ लड़ाई जगड़े यह अगर आपको कॉंटक करते हैं कुछ लड़ाई जगड़े भी हो सकते हैं ठीक है क्योंकि हमें आपर फाइव और स्वोर्स का कार्ग मिला है जो एक नेगरटिव एनरजी होती है जहाँ पर लड़ सकते हैं अगर यह आपको कॉंटक करेंगे तो ट्विल्फ्लेम का सफर है ऐसे भी है न तो प्रॉलम्स तो होगी ही लड़ाई जगड़े तो होंगे ही आप दुनों के बीच में हैना मन मुटाव होगा भी यानि कि दूर भी नहीं रह पाते और पांस आते हैं तो भी प्रॉ दूर सारी इनकी फिलिंग्ज है कि आपको अपने घर लेकर आयूं आपको अपनी जिन्दगी का हिस्छा बनाए' है शाले को फिर से बनाना चाहते प्रपोस करश कर सकते हैं त South Korea ब्रॉसर फिए आपको दे सकते है क्योंकि इन में आ रही हिम्मत तो आपको यहां पर कॉंटेक्ट आपके पोशन का डेफिनेटली मिलेगा बस जरा सा ध्यान यह देना है कि अगर आपके पोशन आपको कॉंटाक्ट करते हैं तो लड़ाई जगड़े से दूर रही है पहली हिदायत ठीक है लड़ाई जगड वाले एनर्जी में थे तो भी बदलाव इस इंसान में होगा क्योंकि हेरोफेंट हमेशा स्प्रिचल ग्रोज को दिखाता है कि कोई इंसान है जो बदल रहा है तो बदलाव तो यहां पर नजर आया है पर आपको देखना है क्योंकि यह जरूरी नहीं होता इसी वज़े से आपको ध्यान देना है कि इन एन आउट करने वाले सिचेशन में ना आए यानि कि कभी बहुत जारा प्यार दिखा दिया कभी बहुत जारा गुसा दिखा दिया कभी आ गए और दूसरे दिन गायब हो गए अगर ऐसे अनर्जी में आते हैं तो उन्हें डायर्ट जो है आप इन आगे बढ़ने नहीं दिया गया तो यह इनसान भी आपको कॉंटक कर सकते हैं प्यार का उफर दे शकते हैं याना आपको बता सकते हैं कि इनकी मजबूरिया क्या है हैंना सभी कुछ यहाँ पर हो सकता है तो जैसे कि यहाँ पर वहमें बहुत बड़ा अक्षन तो नहीं यहीं पर इस इनसान की feeling से, चाहत नजर आई है, वह प्यार आपको offer करना से यह इस रिस्तé कि छफीडसे करना चाहते हैं यहीं सब चीजे इस इंसान के current feelings में और आपके चले झाने का दर्द, इस इस इनसान के जहन में मुझे definitely नज़र आ रहा है so guys यहीं मुझे नज़र आई है आपके person की current feelings जहां पर थोड़ा दर्द भी है जहां पर थोड़ी मजबूरिया भी है जहां पर थोड़ा attraction भी है पर जो भी है आपके person सुधार नज़र आ रहा है बदलाव नज़र आ रहा है बस ध्यान दीजिए कि आप कुछ आपनी तरफ से ऐसे गलतिया मत करना कि आप दोनों के बीच में फिर से लड़ाई जगड़े जैसे चीज़े हो जाए क्योंकि यह सब भी होने के chances है ठीक है तो यहीं थी guys आपके person की current feelings reading आई हो आपको पसंद आई हो पसंद आई हो तो वीडियो पर लाइक कमेंड शेर और सब्सक्राइब कर देना मैं मिलूंगी आपसे फिर से next reading में तब तक आपको रखना आपना बहुर अचा खयार क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत जारा प्यार I love you all take care namaste and bye bye guys